हेलो एवरिवन मेरा मंगे तेवारी है आज आम वे बहुत इंपोर्ट टॉपिक पर डिस्क्रिशन रने वाले है इसका नाम है जो की बहुत यूस्फुल होगा किसी भी गुम्टिटर टॉपिक्समें तो प्लीज मेरा रिक्वस्ट से आप वीडियो को एंड तक देखेगा चले शुरू करते हैं इसका कलर आप देख सकते हैं ग्रिनी शहलो है यह देख सकते हैं ग्रिनी शहलो है यह पुराने नोट्स और यह नए नोट है इसका रिलिस जाइट वैसे तो इतना इंपोर्ट नहीं है बट एक बेसिक अंडस्टेंडिक के लिए आप याद रख लीजे 26 अपरेल 2019 इसकी साइज है 129 mm x 36 mm वैसे यह बहुत जादा कुछ आज़ता को याद रखना पड़ेगा साइज इसका है 129 mm x 63 mm इसके डेटेल से कुछ देख लेते हैं इसके फ्रेंट पर आप देखेंगे मातमागाली सेंटर पर है और 20 रुपए जो है वो देवनागरी लेपी में दिखा गया है वैसे आपसे यह पूछा जा सकता है कि किसी भी एक note के अंदर कितने languages लिखे रहते हैं तो अगर पूछ यह आपसे पूछा जाए तो आपको बताना होगा 17 पंदरा पीछे देख सकते हैं यह पैनल में लिखे रहते हैं लेग्वेज पैनल में और दो एक English हो गया एक Hindi हो गया तो टोटल हो गया 17 वैसे हमारे Indian Constitution में by schedule languages हैं जिसमें से 17 लिखे हुआ हैं इसके बैक में आप देख सकते हैं ऐलोगरा Caves है यह कहां पर है यह महरास्ट में है यह देख सकते हैं ऐलोगरा Caves यह महरास्ट में है महरास्ट का formation कब हुआ था एक मई 1960 हुआ था एक मई 1960 और महरास्ट में ही एक शहर है मुंबई जिस जो हमारी आर्थिक राज़ानी भी है और मुंबई आर्विआ का हेड़काईस भी है और आर्विआ के गवशनर कोन है शक्ते कांदास इसाट से यह कौन से नमघर के 25 में इनसे पहले 24 गवशनर होच oni पहले पहले आर्विआस गवशनर कोन थे तो आपका आंसर होगा Osborne Smith Osborne Smith ये तो थे ये तो former थे अगर आपसे कोई पुछा जाए कि पहला Indian गवर्णर कौन थे तो आपको आंसर होगा CD देश्मोग CD देश्मोग और महरास्ट के गवर्णर कौन है? बगत सिंग गोश्यारी बगत सिंग गोश्यारी पीचर देशकते हैं ये सच भारत का लोगो लगा हुआ है और स्लोगन है एक कदम सचचता की ओर एक कदम सचचता की ओर और मैंने बताया था लैंग्वेज पैनल है अब हम थोड़ा फ़ा एक बेसिक इडिश्मोग में जाजनेते हैं Notes Printing Press Notes Printing Press RBI अपने Note कहां Print करती है तो इसकी चार जगाँ ये Print करती है Mysore, Salmoni, Nasik, Devas Mysore, Salmoni, Nasik, Devas MS Dhoni इससे आपस होते हैं MS मतलब Mysore, Salmoni और ये Mysore, Salmoni में कौन प्रिस करता है भारतिये Reserve Bank Note, Modern, Private Limited ये याद रखना पड़ेगा भारतिये Reserve Bank Note, Modern, Private Limited और Nasik, Devas को कौन करता है RBI करता है उसी तरह Coin Minting Press है जो Coins है वो हमारी Government of India Mint करती है और इसकी 4 Centres है Noida, Hyderabad, Mumbai, Kolkata Noida, Hyderabad, Mumbai, Kolkata अगला है 100 रपे के Note अब जिसे ते हैं ये पुराने 100 रपे के Note है और ये नए 100 रपे के Note है इसका Calendar देख सकता है Color जो है इसका Lavender है Color जो है इसका Lavender है इसकी Release Date 19 July 2018 19 July 2018 Size इसका बहुत Important है 102 सेंटू 6 चली 102 सेंटू 6 चली 142 mm इंटू 66 mm तो डेटेल देख लेते हैं यहां मातना गाली सेंटर पे हैं और 100 रपे जो है वो देवनागरी लिपी में लिखा गया है पीछे आप देशकते हैं रानी की वाव है यह रानी की वाव कहाँ पर है यह है पतन शहर पतन जिला है कहाँ पर गुजरात में यह रानी के वाव किस नदी के पास में है सरसती नदी के पास में है अगर मैं आपसे इसका ओर्जिन पूछाँ तो आप बताएंगे आराविली हिल्स और अगर मैं आपसे पूछाँ कि सलसती रेवर पे कोई डैम भी है तो आप बताएंगे मुखेश्वर डैम यह जो है एक युनेसको वल्ड हरेटेस साइट है यूनेसको वल्ड हरेटेस साइट वैसे मैं आपसे यह पूछों कि युनेसको वल्ड हरेटेस साइट कम बना था 2014 को बना था और अगर मैं आपसे यह पूछों कि युनेसको वल्ड हरेटेस साइट कितनी है इंडिया में तो अब इसके अंदर मैं आपको बता सकता हूं कि अर्थिस में क्या है अर्थिस में 29 जो है वो कल्चरल है 29 कल्चरल 8 नेचरल और एक निक्स तो तोटल 29 प्लस एक प्लस वन मिल करके 38 बना जिता है फिर सच भारत का लोगोवाय स्लोगन है और लेंगज पहांगे फिर 10 प्लस वैसे यह नया है यह पुराना है चौकलेट ब्राउन इसका कलर है देख सकते हैं रिलीज देट इसका पांच जबन ही 2018 है साइज अब देख सकते हैं 123 mm इंटू 36 mm 123 mm इंटू 63 mm फ्रेंट में आप देख सकते हैं कि मातनाजादी के तस्वीर बीच में है और 10 रुपए जो है वो दिवनागरी लिपी में लिखा गया है और आप देख सकते हैं मोटिफ क्या है इसका कुनार्क सेंट टेंपल यह देख सकते हैं कुनार्क सेंट टेंपल यह कहां पर है कुनार्क सेंट टेंपल यह है उडिसा में उडिसा के गवर्नर को ने गनीशीलाल गनीशीलाल सीम को ने नवीन पतनायक और मैं आपसे यह पूछ सकता है थोला बहुत जत्म में चले गए तो किस डानेस्टी से बिलॉंग करते थे तो बता जाएगेगा इस्टेन गंगा डानेस्टी इस्टेन गंगा डानेस्टी कि पिर सच भारत लोगों स्लोगन देख सकते हैं आप यहां पड़ा हुआ है और लैंगुज पैनल पजास्टी के नोट आप देखते हैं यह पुराने नोट है और यह नए नोट है आप देखते हैं यह पुड़ा ब्लुएश है फ्लोरसें ब्लुएश रिलीस डेट की 10 मॉमबर 2017 कुछ डिटेल्स के वरे मत करते हैं तो फिर से वही मतमागादी बीच में और वजास्टाइ जो है वो देवनाग्री लेपी में लिखा गया है यहां हम्पी का शहर है हम्पी शहर और यह मैं अगर आप से मैं पूछे हूं हम्पी कहा है यह बलारी डिस्टिक है करनाटा में करनाटक के हिसाब से बड़ा में और आप मैं आपसे यह पूछे हूं कि करनाटक के मतमर में बच्वा और मैं पुछे हैं यह बना कि हा está हर आप किस आइनस्टी से फिलाँ करते थे संगम मैनस्टी संगम मैनस्टी फिस से सच भारत लोगो है स्लोगन है लैंगवज पैनल अब यह पांचवा 200 रुपए का नोट यह देशाथे हैं 200 रुपए का नोट यह ब्राइट यलू कलर का है यह पहले नहीं था पुराना मुलब यह नया ही इंटर्डूस किया गया था और 25 रुपए को इंटर्डूस किया गया था इसका साइज है 146 mm इंटू 166 mm कुछ डेटल देख लगते हैं तो मार्तनागादी की तस्वीर बीच में है और पीछे उसके सीम कौन है इसके सीम है शिवराहाज सिंह चोहान और यह दूसरा सबसे बड़ा राज है तो सबसे बड़ा राज है वो है राजस्थान अगर मैं अगर आपने पॉप्लेशन के हिसाब से बूलो सबसे बड़ा राज कौन है तो यूपी हे उत्रपदेश वह अब श्री-लाल जी टंडनर्ट के दोफन के बाद है जो की श्रीलाल जी टंडनर्ट जो थे ये मद्रपदेश के ही गवरणर सहे तो अब ये अतरिक्त एडिशन इतरिक्त कारेबार समानेगी अगला है 500 रुपाय का नूर यह आप देख सकते हैं स्टोन गरी के लगा है स्टोन गरी के लगा है उसके रिलीस रेट क्या है दस नॉमबर दोज़ा सूला और यह दियो उनिटाइजेशन हुआ होता है हमारा 8 नॉमबर दोज़ा सूला इसके दो दिम बात में यह इंट्रड्यूस हुआ था इसका साइज हुआ था 154 mm x 66 mm कुछ डिटेल्स के बारे मत कर लेते हैं तो मातमगादी बीच में और लाल के ला जो है कि इसके अर्टेक कौन थे यह अर्टेक थे उस्ताद एहमद लाहोरी अब आते हैं लास्ट 2000 रुपाय का नॉट इसका क्लेर जो है मेंगनेटा है इसका साइज जो है 106 mm x 66 mm बहुत इंपोर्टेंट है याद रखिएगा असका फिर से लिटेल्स दिबापत में मातमगादी बीच है दोजार रुपाय देवनागरी लिपी में लिखा गया है और 45 जिगरी पर अगर से लिटेल्ट करेंगे तो आपको 2000 रुटे का वाटर मार्क देखेगा पीचर दिखते हैं कि मंगल यान है तो बच्छा मंगल यान कब लांच हो था पांच नॉमबर दोजात तेरा को और किस पर पर फिर ने लॉन्च किया था इस रो के हैड को है के सिवा के सच वारत का लोगो है slोगन है और लंगज पैल में इसी साथ हम इस लेक्चर को एंड करता है अगर आपको पसंद रहा है तो प्लीस इसको लाइक करेंगा शेयर करेंगा और चैनल को सब्सक्राइब किये बि